हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे representation of two dimensional arrays in memory, यानी Two Dimensional array को Memory में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, so first we write representation of representation of two dimensional arrays in memory. तो देखिए इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमने कहा let A be a two dimensional m into n arrays. Although A is pictured as a rectangular array of elements with m rows and n columns, the array will be represented in memory by a block of m into n sequential memory location. तो मान लीजिए हमने कहा कि मान सपोज कीजिए हमारे पास कोई array है, A is an array, ठीक है, और इसमें m into n elements हैं, यानी m रोज और n कॉलम्स। तो इसको ऑर्डिनरी हम दिखाएँगे पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन में, तो, तो सिंपली इसको हम ऐसे दिखाते हैं कि साहब ये m रो है, ये n कॉलम है, ठीक है, ये मान लीजिए वन टू थ्री फोर ऐसे करके m रोज हो गई और यहाँ वन टू थ्री फोर ऐसे करके n कॉलम्स हो गए। तो इस तरह से तो हम पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन दिखाते हैं रेक्टेंगुलर array को। लेकिन Memory में क्या होता है कि Memory में the array will be represented in memory by a block of m into n sequential memory location. तो Memory में क्या होता है कि इसी array को m into m into n sequential memory location में दिखाते हैं, मतलब सीरियल Memory लोकेशन में सीक्वेंशियल Memory लोकेशन से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, अब इसमें क्या होता है कि specifically the programming language will store the array A either column by column and this is called column major order, और row by row and this is called row major order. तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जो स्टोर करती हैं array को, डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ये स्टोर करती हैं या तो रो मेजर में, ठीक है, रो बाई रो स्टोर करती हैं, या तो फिर कॉलम मेजर फॉर्म में, जिसमें कॉलम बाई कॉलम स्टोर करती है। ठीक, अब इसमें क्या होता है कि अगर Memory में इसको स्टोर करना है तो मान लीजिए इसको हम एक एग्जांपल से दिखाते हैं, सपोज कीजिए, तो मान लीजिए हमारे पास कि एक ए array है, Two Dimensional array है, into three into four array, यानी मान लीजिए हमने कहा let A is a Two dimensional three into four array है, ठीक। अब इसमें क्या करना है कि इसको अगर हम कॉलम मेजर या रो मेजर में दिखाएंगे तो देखिए कैसे होगा। सपोज कीजिए, चूंकि ये दिखाना तो हमें सीक्वेंशियल मेमोरी लोकेशन में ही इसी तरह, तो मान लीजिए ये एक, दो, तीन, चार, इस तरह जो है ये स्टोर है। अब ये array ए है, ठीक है। अब यहाँ पे मान लीजिए हमने लिखा सबस्क्रिप्ट, ठीक। अब इसमें क्या होगा, ये हो गया वन वन, फिर ये हो गया टू वन, फिर ये हो गया थ्री वन, इस तरह, ठीक है। और ये हमारी थ्री इंटू फोर array है, तो यानी ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा कॉलम वन। फिर ऐसे ही हमने किया one two, two two, three two, ये हो गया हमारा कॉलम टू। तो इस तरह जब आप स्टोर, फिर ऐसे ही कॉलम थ्री और कॉलम फोर, तो जब इस तरह आप स्टोर करेंगे तो ये कहलाएगा आपका कॉलम, कॉलम मेजर ऑर्डर, ठीक। और इसी तरह को अगर आप रो मेजर में आप स्टोर करना चाहेंगे तो देखिए वो इस तरह होगा। सपोज कीजिए ये आपका मेमोरी हो गया, ठीक, ये आपके डिफरेंट मेमोरी लोकेशंस हो गए इस तरह, ठीक है, ये ऐसे ही आएगा। अब इसमें क्या होगा कि मान लीजिए ये हमने लिखा, ये हमारी array ए है, यहाँ हमने लिखा सबस्क्रिप्ट, ठीक। अब ये हो गया सपोज कीजिए वन वन, फिर ये हो गया वन टू, फिर ये हो गया वन थ्री, ठीक। उसके बाद ने यह हो गया वन फोर। अब वन के बाद ये हो जाएगा फिर आपका ऐसे ही two one, two two, two three, two four, फिर ऐसे ही three one and so on. तो ये पूरा क्या हो गया, ये हो गया रो वन, रो वन। ऐसे ये क्या हो गया, ये हो गया रो टू। तो इस तरह जब आप स्टोरेज करेंगे तो ये कहलाएगा आपका रो मेजर ऑर्डर। ठीक, तो अब इसमें क्या होगा कि अब हमें मालूम है कि for a linear array the computer does not keep track of the address location of L A K of every element, ठीक है, but does keep track of base LA, the address of the first element of the LA. The computer uses the formula. अब हमें मालूम है कि किसी भी लीनियर array के लिए हम बात करें तो हमें ये मालूम है कि मान लीजिए हमने कहा कि कोई भी लीनियर array अगर हमने कहा कि LA है और इसका कोई एलिमेंट K है, ठीक, तो कंप्यूटर क्या करता है, कंप्यूटर हर एक एलिमेंट का एड्रेस अपने पास नहीं रखता है। इसकी बजाय वो क्या करता है, जो उसका स्टार्टिंग एड्रेस होता है, बेसिक एड्रेस जिसको कहते हैं बेस एल ए, उसको अपने पास रखता है और उसके बाद फॉर्मूले से वो किसी भी एलिमेंट का एड्रेस निकालता है। अब कौन सा फॉर्मूला होता है, जैसे वो ऐसे निकालेगा लोकेशन ऑफ, ठीक है, यानी लीनियर array एल ए में का जो के एलिमेंट है उसका अगर हमको एड्रेस निकालना है तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे बेस ऑफ एल ए, जो उसका बेसिक एड्रेस है वो, और प्लस जो विद है के माइनस वन उसको हम जोड़ देंगे, तो इस फार्मूले से उस केथ एलिमेंट का एड्रेस निकल आएगा। ठीक, जहाँ पे ये आपको मालूम है ये बेसिक बेस एड्रेस हो गया लीनियर array का, के जो है केथ एलिमेंट हो गया, डब्लू जो है विद हो गया। ठीक, या W is the number of words per memory cell for the array L A. यहाँ पे आप डब्लू लिख सकते हैं, W is equal to number of words, number of words per memory cell, memory cell for the array L A, ठीक है, and one is the lower bound of the index set of L A. और वन जो है क्या है, ये लोअर बाउंड है, one is the, one is the lower bound of the index set of, of the index set of L A. ठीक, तो इस फॉर्मूले से लीनियर array जो एल ए है वो केथ एलिमेंट का एड्रेस निकाल लेता है। अब इसमें क्या होगा कि एक similar situation also holds for any two dimensional M into N array. तो ये तो सिंगल डायमेंशन के लिखा है, इसी तरह अगर आपके पास two dimensional M into N array है तो क्या होगा कि the computer keeps track of base address, The address of the first element A11 of A and compute the address location of AJK for AJK using the formula. अब देखिए क्या होगा इसमें कि मान लीजिए for a Two Dimensional array of m into n order, ठीक, the address of the JK element will be, अब JK एलिमेंट का अगर हमें एड्रेस निकालना है तो अब इसमें दो, अगर आप कॉलम मेजर यूज कर रहे हैं, कॉलम मेजर ऑर्डर यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, आप यहाँ पे लिखेंगे location of A of J K is equal to हो जाएगा base address of A, base A plus ये आ जाएगा word of M K minus one plus J minus one, ठीक। तो अगर आप कॉलम मेजर ऑर्डर यूज कर रहे हैं तो जे, जे के एथ एलिमेंट का एड्रेस इससे निकल आएगा। और अगर आप रो मेजर ऑर्डर यूज कर रहे हैं, if you are using row major order, ठीक है, तो इसका address location of A of J K ये आपका आएगा base A plus width of N J minus one plus K minus one. तो depending upon the type of order you are using, column major से आप इस फॉर्मूले से एड्रेस निकाल सकते हैं किसी भी एलिमेंट का, और रो मेजर से इससे आप किसी भी एलिमेंट का एड्रेस निकाल सकते हैं। और बेस एड्रेस जो है वो ये है, बेस ए, ऐसे आप लिख सकते हैं, ठीक। इसमें ये ध्यान रखिएगा, डब्लू जो हमने यहाँ पे लिखा है ये ध्यान रखिएगा कि W denotes the number of words per memory cell for the array A, क्लियर? अब इसमें क्या होगा कि इसमें एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये जो फार्मूला है इसको आप देखिए कि note that the formulas are linear in J and K. Linear in J and K मतलब जे और के की सिंगल पावर में है, and that one can find the address और location of A J K in time independent of J and K. तो इसलिए किसी भी एलिमेंट का अगर आपको एड्रेस निकालना है तो चाहे रो मेजर हो चाहे कॉलम मेजर हो, इस तरह आप फॉर्मूले में रख के ईजिली उसका एड्रेस कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कोई कन्फ्यूज़न या डाउट है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके लिखिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.